हेलो तो कैसे हो आप लोग? I hope सभी लोग ठीक होंगे। और आज हम लोग जो FILTER हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। FILTER का नाम तो आपने सुना होगा, जैसे एक्सरे ट्यूब में भी एक FILTER प्रेजेंट होता है। तो इन FILTER का क्या वर्क होता है या ये क्या होते हैं, तो आज हम इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो FILTER क्या होता है? FILTER made up by sheet of metal. ये जो मेटल की सीट होती है उससे मेडअप होते हैं। Is the process of removing the unuseful radiation by absorbing the low energy photons, thus, uh, decrease the patient dose, increase the image contrast. क्या होता है, जो FILTER है वो एक प्रोसेस होती है, ठीक है। अ, ये एक फिल्ट्रेशन एक प्रोसेस होती है जिसमें क्या किया जाता है, जो अनयूजफुल रेडिएशन है उनको रिमूव किया जाता है, यानी उनको हटाया जाता है। किस टाइप से उनको हटाएँगे? By absorbing the low energy photon. जितने भी लो एनर्जी के फोटोन्स होते हैं उनको अब्जॉर्ब करके, और फिर जिससे क्या होगा, जो पेशेंट डोज होती है वो भी डिक्रीज़ हो जाएगी, और जो इमेज का कॉन्ट्रास्ट होता है, जो फिल्म के ऊपर जो इमेज होती है उसका जो कॉन्ट्रास्ट होता है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है। अब हम इसके FILTER कई टाइप्स के होते हैं। तो इनहेरेंट फिल्ट्रेशन क्या होता है? तो use, use to absorb x-ray, they pass through x-ray tube and its housing. यानी इनहेरेंट जो FILTER होते हैं वो अब्जॉर्ब करते हैं एक्सरे को, जो कि एक्सरे ट्यूब एंड उसकी जो हाउसिंग है, यानी कि जो ग्लास एनवेलप होता है ना, उससे अगर जो एक्सरे पास आउट, पास आउट होती है उसको अब्जॉर्ब जो FILTER करते हैं उनको क्या बोलते हैं? इनहेरेंट, इनहेरेंट FILTER बोला जाता है। अब सेकंड वन आता है एडेड FILTER। ये क्या होता है? To absorb all low energy photons and transmit all high energy photons. यानी कि ये क्या करते हैं, ये जो एडेड FILTER होते हैं ये जितने भी लो एनर्जी फोटॉन्स होते हैं या जो एक्सरे बीम होते हैं उनको तो क्या कर लेंगे, अब्जॉर्ब कर लेंगे, यानी जिनकी एनर्जी कम होती है उनको अब्जॉर्ब कर लेते हैं, और ट्रांसमिट किसको कर देंगे, जितने भी हाई एनर्जी फोटॉन्स होते हैं उनको ट्रांसमिट कर देते हैं। ये काम किसका होता है, एडेड जो FILTER होता है उसका काम होता है। नेक्स्ट आता है वेज। वेज का मतलब होता है ये वेज, अ, शेप का होता है। अ, नेक्स्ट आता है हैवी मेटल और के एज FILTER। हैवी मेटल और के एज FILTER का क्या काम होता है, to remove higher energy photons from x-ray beam. जैसे कि एडेड FILTER क्या करते हैं, लो एनर्जी को ऑब्जर्व कर लेते हैं या उनको हटा देते हैं। वैसे ही जो हैवी मेटल होते हैं वो अपोजिट होते हैं, यानी ये हाई एनर्जी फोटॉन्स होते हैं उनको एक्सरे बीम से क्या कर देंगे, रिमूव करने का वर्क करते हैं। अब हम FILTER जो थिकनेस है उसकी बात करें कि FILTER की थिकनेस कितनी कितनी हो सकती है। इसमें क्या बात करते हैं कि इनकी केवीपी के कितनी केवीपी में कितनी, अ, जो थिकनेस है वो होती है, ठीक है। तो बिलो 50 केवीपी, अगर, अ, जो के, अ, 50 केवीपी से नीचे है तो उसकी जो थिकनेस होती है FILTER की वो 0.5 एम एम एल्यूमिनियम होती है। और अगर जो, अ, के वी पी है वो फिफ्टी टू सेवेंटी के बीच में होती है तो इसका मतलब उसकी जो FILTER थिकनेस होती है वो एक पॉइंट पाँच एम एम एल्यूमिनियम होती है, यानी one point five M M aluminium filter thickness. अगर मोर देन सेवेंटी यानी कि जो के वी पी होता है वो सेवेंटी से ज़्यादा होता है, देन उसकी जो FILTER थिकनेस होती है वो two point five M M aluminium होती है। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बहुत क्वेश्चंस इसके अंदर से आते हैं, तो आप लोग इस टेबल को याद रखना। ओके, तो बाय बाय, टेक केयर और लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें।